तो हलो नमस्ते अस्तार कुछ से काल केम छोग नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है टीवी वाला बिग बॉस ये जिन्दगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली में मैं हापर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक्डाउन हुआ जब ये लॉक्डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं के बच्चे है और कुछ काम लेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहा वाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई वाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजटिबल के लिए हमारे एक बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास मेहीं पांचे किलमेडर दूर एक गाउं में बेजा राशन करीदें के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो के बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्हों दूर उटो और इमास पहने तो उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उन्होंने किया यहां पर आए उन्होंने एक एक रियान की और मैंने उन्से खा कि ये जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वो ही आपने किया और रहाईती बेवकूफी की चीज़ की दिमाग से निकल गया है और सोचा कि बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको ये बात समझ में नहीं आरी कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात गोर से सुने किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुक्रदाएक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाउट आ जाना एक उसका सियम खो देना होप खो देना वो उससे बुरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमन एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिड पेशिंट है उसके बात ये समझ में आ जाती है कि हमने एतियात नहीं रखा गल्दी हमसे हो गई और जो नेगेटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे ये गैरेंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को महले से शहर को शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मेंट ने के बाहर मत जाओ सोशल गैदेरिंज ना करो यह खाया ना दोस्त यारों से ना मिलो आइसोलेशन में रहो घर में रहो परिवार के साथ रहो परिवार के साथ वग गुजारो यह सब किस के लिए? उनके लिए? नहीं हम सब के लिए नमाज पढ़ना है घर पे कड़ो बुजापाट करनी घर पे करो बच्वर में यह सीगा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना अल्ला के घर जाना है परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग मनना तो एक दिन सब को है लेगिन क्या कोई मनना चाहता है यह यहाँ पर आके यह बात चेंज कैसे हुई इंडिया के आवाम को इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो स्टार्टिंग विथ योन फैमिली तुम्हारे बच्चे तुम्हारे माता-पिता तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताव पुलीस का साथ देना गवर्मेंट का साथ देना डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मिन्ट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है गलत है करेक्ट है रॉंग है नेगिटिव सोच रहे हैं या पॉजिटिव सोच रहे हैं अगर आपके आक्शन सही होते हैं तो यह लोग डाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वाइरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते हैं ग्रूप्स में दोस्ति यारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुट्टों पर डंडा नहीं मारती हैं आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वाले को मजा रहा है किसने रोका है आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सावा लेने जाओ घर तुरंट आजाओ, पास में जाओ, किसने रोखा है? मास पहनो, गलवस पहनो, अकेले जाओ गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स, नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वायरिस नहीं होगा, उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो, पहलों तभी वो 18-18 गंटे काम कर रहे हैं अमीर गरीब, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नहीं देखती आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है, वो निभा रहें और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठें और वो भी आप नहीं निभा रहें मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ जो घर के बाहर कभी नहीं निकलते थे जब से ये बोला गया है कि घर से बाहर मत निकलो उन्हें निकलना शुरू करती है, कमाल है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं पुलीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं नर्स अपनी जान को खत्रे में डाल रही हैं वर बैंक में काम कर रहें जिसके वज़े से आप अपने ATM और अकाउंट से पैसे निकारा रहे हैं अपने खाने पीने के लिए आप उनकी वी जानको खत्रे में धाल रहे हो यह कमाल है डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए नर्सिस आपकी जान बचाने के लिए आए और आपने उन पे पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वाह वो हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां? किस और भाग रहे हो? जिन्दकी के और भाग रहे हैं या मौत के और भाग रहे हैं अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिवाट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी ये जानते है कि परिवार गुजर जाने से बहतर है कि ये बिना खाए पिये ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग़ा है कि वाकिव में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये विमारी पहली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वायरस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंदोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भादुर वाप कि इतने भादुर इतने तकत वर वाप कि आप अपने परिवार वालों को कांदा दोगे उत्य अर्ति उठाओगे कि इतना जिगर है आप तक यूँ आप यम्राज और मलकल मौत बनना चाहते हो और क्यूँ अपने परिवार के लोगों पे इनलिल्ला है और राम नाम सकते है पड़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं जिसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई न रहे है हम विसाइड करो और सब शुक्रिया दा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि यह आगे न पहले और दूआ करो कि वो नौबत न आए जहां पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहे बनेवाद